Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class seventh maths का P.T. 1 का सॉल्व क्वेश्चन पेपर हम लोग देखने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले स्टार्टिंग में एमसीक्यूज आते हैं। हाँ, इसका पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ज़रूर ज्वाइन करिएगा, बहुत बेनिफिशियल आप लोगों के लिए वो होगा। तो देखो, पहला क्वेश्चन है three x minus one equals to, तो थ्री एक्स की मल्टीप्लाई आप माइनस वन से करोगे तो आंसर में आ जाएगा माइनस थ्री। तो आंसर क्या हो जाएगा? B option is correct, minus three answer हो जाएगा। नेक्स्ट है कि माइनस फिफ्टी को डिवाइड कर रहे हो माइनस फाइव से, तो फाइव वन ज़ा फाइव और ज़ीरो और एक माइनस आगे आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा हमारे पास A option minus ten. Next है फाइव माइनस एट, फाइव में से आप एट माइनस करोगे तो थ्री आएगा, माइनस क्योंकि एट के आगे और एट बड़ा है इसलिए आंसर आ जाएगा माइनस का थ्री, तो इसलिए हमारे पास डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है हाफ ऑफ ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का हाफ है ना, one by two of twenty four, तो वन बाई टू ऑफ की जगह मल्टीप्लाई का साइन लगेगा और ट्वेंटी फोर, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो आंसर क्या आ गया? आंसर हमारे पास आ गया ट्वेल्व। नेक्स्ट है देखो twelve divided by three by four, तो जब भी ऐसा होता है कि फ्रैक्शन में है डिवीजन के बाद नंबर, हाँ, तो इस केस में हम लोग ऐसा करेंगे ट्वेल्व डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई, और ये जो थ्री बाय फोर है इसको हम लोग उल्टा कर देंगे, थ्री बाय फोर को उल्टा कर देंगे तो ये हो जाएगा फोर बाय थ्री, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। ऐसा ही किया जाता है सॉल्व करने के लिए, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई और जो फ्रैक्शन वाला पार्ट है उसको उल्टा कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव की मल्टीप्लाई सेवन से, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है, और पॉइंट के आगे दो नंबर हैं तो दो नंबर के जस्ट आगे पॉइंट आ जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव आंसर आ जाएगा। रेंज निकालनी है डेटा की, तो रेंज है ट्वेल्व, फाइव, अलेवन, सेवनटीन, सेवन, फोर्टी थ्री और फिफ्टी टू। रेंज निकालने का फॉर्मूला हमारा होता है कि हाईएस्ट वैल्यू में से हम लोएस्ट वैल्यू को माइनस कर देते हैं, तो highest value minus lowest value, तो ये होता है रेंज। तो हाईएस्ट वैल्यू हमारे पास है फिफ्टी टू, है ना, फिफ्टी टू में से आप फाइव को माइनस कर दीजिए, तो fifty two minus five answer is forty seven.
मोड, तो मोड निकालना होता है अगर हमें किसी डेटा का, तो हम उसको सबसे पहले ना असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं। वैसे तो मोड होता है मोस्ट रिपीटेटिव नंबर, जो नंबर सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा होता है उसको हम लोग मोड बोलते हैं। तो सबसे ज़्यादा बार यहाँ पर टू रिपीट हो रहा है तो टू हमारा मोड हो जाएगा। नेक्स्ट है equation for ten time A is seventy. Ten times A यानी कि ए को आपने टेन टाइम्स किया, यानी कि टेन से मल्टीप्लाई किया, इज सेवेंटी, यानी कि इसकी जगह इक्वल टू और सेवेंटी, तो आंसर हमारे पास आ जाएगा ten A equal to seventy और ये हमारे पास सी वाला है। नेक्स्ट है कॉम्प्लीमेंट ऑफ थर्टी। तो देखो कॉम्प्लीमेंट क्या होते हैं, नाइन्टी डिग्री, और सप्लीमेंट होता है वन एट्टी, है ना। तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ थर्टी अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप लोग क्या करेंगे, थर्टी को माइनस कर देंगे नाइन्टी में से, तो नाइन्टी माइनस थर्टी यानी कि कॉम्प्लीमेंट थर्टी का क्या हो जाएगा, थर्टी का कॉम्प्लीमेंट हमारे पास आ जाएगा सिक्सटी। सप्लीमेंट ऑफ थर्टी, तो थर्टी का सप्लीमेंट कैसे निकालेंगे, थर्टी का सप्लीमेंट निकालने के लिए आप वन एटी में से माइनस कर देंगे थर्टी को, तो one eighty minus thirty answer is one fifty. Question twelve है, an angle is more than forty five degree, its complement angle will be. तो एक एंगल है फोर्टी फाइव से ज़्यादा है तो कॉम्प्लीमेंट है, यानी कि नाइन्टी से माइनस ही करना है, बट हमें बोला गया है कि फोर्टी फाइव से ज़्यादा है अगर एंगल तो कॉम्प्लीमेंट उसका क्या होगा, फोर्टी फाइव से कम ही होगा, क्योंकि नाइन्टी तो टोटल आना चाहिए ना। अगर एक फोर्टी फाइव से बड़ा है, सपोज करो फोर्टी सिक्स है, तो दूसरा वाला तो फोर्टी फाइव से कम ही हो सकता है, तो लेस देन forty five. Next section B का पहला है आई एम अ नंबर, मैं एक नंबर हूँ, ठीक है, सपोज करो एक्स मान लिया। टेल माई आइडेंटिटी, मैं एक नंबर हूँ, मेरे बारे में बताओ। Take me seven times over, seven times over यानी कि मुझको सात गुना कर दो। ऐड अ फिफ्टी और फिर मेरे में पचास ऐड कर दो। To reach a triple century, to reach a triple century यानी कि तीन सौ बनने के लिए मेरे को to reach a triple century you still need forty, अभी भी तुम्हें फोर्टी और चाहिए। तो हमारे पास इक्वेशन क्या आ जाएगी, seven x plus fifty plus forty is equals to three hundred, है ना, ये आ जाएगी। फिर हम लोगों को सॉल्व करके बता देना है कि नंबर क्या है। तो सेवन एक्स तो फोर्टी प्लस फिफ्टी नाइन्टी हो गया। अब हम लोगों को एक्स की वैल्यू निकालनी है ना, इसलिए हमें एक्स को अकेला छोड़ना पड़ेगा। तो हम सबसे पहले जो नाइन्टी इधर प्लस में है, इक्वल टू से दूसरी तरफ जा करके ये नाइन्टी माइनस का हो जाएगा। तो three hundred minus ninety, three hundred, three hundred में से नाइन्टी को माइनस करोगे तो आंसर बचेगा टू हंड्रेड एंड टेन।
अब सेवन जो है एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू से दूसरी तरफ जा करके सेवन डिवाइड में हो जाएगा, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, यानी कि जो एक्स की वैल्यू आ गई वो आ गई थर्टी। नेक्स्ट देखो, आ, हम लोगों को बोला गया है draw a double bar graph for the following data. तो ये जो डेटा है इसका डबल बार ग्राफ बनाना है। इसमें हम लोगों को फेवरेट स्पोर्ट बता रखा है, तो फेवरेट स्पोर्ट पांच हमें दे रखे हैं, क्रिकेट, बास्केटबॉल, स्विमिंग, हॉकी और एथलेटिक्स। वॉचिंग टाइम कितनी देर तक इनको देखा जाता है, और पार्टिसिपेटिंग यानी कि कितना परसेंटेज, कितना इसमें पार्टिसिपेशन है। तो देख रहे हैं ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी लोग और पार्टिसिपेट कर रहे हैं सिक्स ट्वेंटी। तो इस तरीके से हम लोगों को ये काफ़ी सारा बड़ा डेटा दे रखा है। इसका डबल बार ग्राफ हम लोगों को ड्रॉ करना है। तो इसका डबल बार ग्राफ ऐसे करके ड्रॉ किया जाएगा। देखो जैसे इस तरीके से अगर हम बार ग्राफ ड्रॉ करें तो इसमें हम लोग स्पोर्ट लिख देंगे, यहाँ पे स्पोर्ट आ जाएगा नीचे और ऊपर यहाँ पे साइड वॉचिंग और पार्टिसिपेशन। तो अगर हम लोग क्रिकेट की बात करें तो एक वॉचिंग का आ जाएगा और एक एक आ जाएगा पार्टिसिपेशन का। फिर इस तरीके से अगर हम बास्केटबॉल की बात करें तो एक वॉचिंग का आ जाएगा और एक पार्टिसिपेशन। मैं आपको अपना पूरा बार ग्राफ अभी प्रॉपर तरीके से दिखा दूंगी। देखो तो यहाँ पे देखो ये आपका नंबर ऑफ़ पीपल है कि कितने लोग हैं। फिर यहाँ पर आपके पास है कि क्रिकेट, ठीक है, पांच स्पोर्ट्स हैं, क्रिकेट है, बास्केटबॉल है, स्विमिंग है, हॉकी है और एथलेटिक्स है। ये जो ब्लू वाला है ये बता रहा है कि कितने लोग वॉच कर रहे हैं, कितने लोग देख रहे हैं। और ये जो इस टाइप से है ऐसे करके ये दिखा रहा है कि कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया हुआ है। तो आ, और एक यूनिट जो है वो सौ लोगों को, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक सौ सौ की हम लोगों ने यूनिट मान ली है। तो अब हम अगर देखें तो क्रिकेट देख रहे थे ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी लोग और पार्टिसिपेट कर रहे थे सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी। तो यहाँ पर देखो ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी ऐसे आएगा और सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी समथिंग यहाँ पर आ जाएगा जो पार्टिसिपेट कर रहे थे। इसी तरीके से अगर हम लोग बास्केटबॉल का देखें तो फोर सेवेंटी देख रहे हैं और पार्टिसिपेट कर रहे हैं थ्री ट्वेंटी। तो फोर सेवेंटी देख रहे हैं और थ्री ट्वेंटी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसी तरीके से हम लोग ना सारे के सारे जो ग्राफ्स हैं वो ड्रॉ कर देंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को समझ में आ गया ना कि किस तरीके से डबल बार ग्राफ को ड्रॉ किया जाता है, बिल्कुल इसी तरीके से ड्रॉ किया जाएगा। आ, फिर आप लोगों से पूछा गया है, ठीक है ये हो गया। अब देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है सेक्शन सी में। In a quiz Team A scored, team A का जो स्कोर है माइनस फोर्टी, टेन और ज़ीरो है। हम्म, टीम बी का स्कोर है टेन, ज़ीरो और minus forty in three successive rounds, यानी कि एक के बाद एक के बाद एक तीन राउंड हुए हैं और इनका ये ये स्कोर आया है। विच टीम स्कोर्ड मोर, कौन सी टीम ने ज़्यादा स्कोर किया है? तो ए टीम जो है उसने किया है माइनस फोर्टी, फिर किया है टेन और फिर किया है ज़ीरो। बी टीम ने टेन, ज़ीरो और माइनस फोर्टी। इनको हम करेंगे, देखो ज़ीरो तो हटा ही देते हैं ना, तो माइनस फोर्टी और टेन आ जाएगा माइनस का थर्टी, टेन और माइनस फोर्टी फिर से माइनस थर्टी। तो दोनों की दोनों जो टीम्स हैं ना उन लोगों ने ना सेम ही स्कोर किया है और स्कोर है उनका माइनस थर्टी। तो दोनों की दोनों टीम्स ने माइनस थर्टी का स्कोर किया है, स्कोर बिल्कुल सेम ही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये वाला ना क्वेश्चन, ये, ये दोनों आप ना वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, बहुत ज़्यादा आते हैं। इनफैक्ट ये वाला भी फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन मैंने देखा है कि हर साल एग्जाम में ज़रूर आता है ये। Lipika reads a book for three one by sorry one three by four hours every day. इतनी देर के लिए लिपिका डेली बुक को पढ़ती है। She reads the entire book in six days, और वो पूरी की पूरी किताब को पढ़ करके कंप्लीट कर दिया है उसने छः दिनों में। How many hours in all were required by her to read the book? तो एक्चुअली उसको कितना टाइम लगा है पूरी किताब को पढ़ने के लिए। तो आप इस तरीके से स्टेटमेंट बना के प्रॉपर तरीके से लिखेंगे, time taken by Lipika to read a book one three by four. She reads entire book in six days, है ना। तो वन थ्री बाई फोर को आप लोग करेंगे तो फोर वन ज़ा फोर और प्लस थ्री यानी कि सेवन, सेवन बाय फोर। पूरी बुक उसने छः दिन में पढ़ ली, तो seven by four into six काट देंगे तो इस तरीके से आ जाएगा twenty one upon two, two two ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, सेवन थ्री ज़ा twenty one, twenty one upon two, और फिर आप इसको इस तरीके से लिख देंगे टू टेन जा ट्वेंटी और यहाँ पे बचेगा वन, तो टेन वन बाई टू, यानी कि टोटल आवर्स, टोटल घंटे उसको कितने लगे? उसको लगे साढ़े दस घंटे पूरी की पूरी किताब को पढ़ने के लिए। तो इस तरीके से आप लोग ये निकाल देंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो how many hours in all were required by her to read the book, तो आप लोग लिख देंगे ten and half hours in total are required by her to read the book. तो इतना टाइम उसको लग गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, अच्छा सिक्सटीन देख लें, सेवनटीन देखते हैं। Find the mean of the following data. तो मीन निकालने के लिए हम लोग को क्या करना होता है, जितने भी नंबर होते हैं सबको ऐड करना होता है। फिर उसके बाद one two three four five six seven eight जितने भी होते हैं ऐड करने के बाद सम ऑफ ऑल नंबर्स, ठीक है, sum of all numbers divided by total number. तो sum of all numbers divided by the total number. तो मीन का जो फॉर्मूला होता है sum of all upon total. तो यहाँ पे रन्स हैं तो sum of all runs upon number of innings. तो नंबर ऑफ इनिंग्स तो एट थी, हमने काउंट कर लिया, और जितने भी रन्स थे ना fifty eight plus seventy six plus forty plus thirty five plus forty six plus forty five फिर ज़ीरो और फिर हंड्रेड, इन सबको ऐड जब हमने किया तो हमारे पास फोर हंड्रेड आया। फोर हंड्रेड से सॉरी फोर हंड्रेड को एट से डिवाइड किया तो आंसर इज़ फिफ्टी। तो यानी कि हमारा जो मीन आया यहाँ पर, मीन हमारे पास फिफ्टी आ गया। मीन निकालने के लिए भी एग्जाम में आता ही है, ठीक है। सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन। तो ये इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है। तो आपको जब भी सॉल्व करने को बोला जाता है इस तरीके की इक्वेशन को, इसका मतलब है आप लोगों से x की वैल्यू निकालने को कही गई है। तो two x plus six is equals to twelve. हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो यानी कि हम लोगों को x को अकेला करना है। तो पहले क्योंकि ये प्लस में सिक्स था, इक्वल टू से दूसरी तरफ जब गया तो माइनस का सिक्स हो गया, तो ट्वेल्व माइनस सिक्स यानी कि सिक्स। फिर यहाँ पर टू के साथ x मल्टीप्लाई में है तो इधर डिवाइड हो जाएगा, तो सिक्स अपॉन टू यानी कि थ्री। तो हमने सॉल्व किया तो x की वैल्यू हमारे पास थ्री आई। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, can two angles be supplementary if both of them are. दो एंगल सप्लीमेंट्री तभी हो सकते हैं जब दोनों के दोनों नाइन्टी हो, तभी उनका सम वन एट्टी बनेगा। तो राइट हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट जो है, find the angle which is equal to its complement. अपने कॉम्प्लीमेंट के बराबर फोर्टी फाइव होता है, forty five forty five ninety. Find the angle, ये भी इंपॉर्टेंट है, बार बार आता है। Find the angle which is equal to its supplement, तो नाइन्टी प्लस नाइन्टी वन एट्टी बनता है। तो ये हम लोगों का हो गया पूरा का पूरा पेपर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.